और दोस्तों आज के इस वीडियो मैं आपको बी ए परिख्शा में होने वाले उन 5 गलतियों के बारे में बताऊंगा जिन गलतियों के वैसे बहुत सारlar लोग फिल वाते हैं और बहुत सारे लोगों का नंबर बहुत ही कम आता है तो अगर आप उन पांच गलतियों के बारे में जानना चाते हैं तो इस वीडियो को पूरा आन तक जोर देखेगा अगर उनसे कोई सब्द गलत हो जाता है तो सब्द गलत होने पर क्या करते हैं कि सब्दों को काटपीट करते हैं और वहाँ पर गलतियों को छुपाने के लिए वाइटनर का पुर्यों करते हैं जैसे दोस्तों यहां पर देख सकते हैं यहां पर दोस्तों प्रसन का उतर लिख को तो दोस्तों को चुपाने के लिए वाइटनर का परिक करते हैं याँ फिर इस तरिकर से अगर सबस्टों को कारें ऐसे नूद्व करते हैं तो इसे दूस्तों होका क्या करें के अंदर आपकी जो गलती है हाईलाइट हो जाएगी आपका जो नंबर्ँ गलत हो जाएगा तो दोस्तो इस बात को IJASM में क्या गलत हो जाता है तो नथ आप को इस तरीके से काटविट करना है और नहीं आपको वायुत का परेख करना है आपको क्या और अगर आपको इस गलती को शुदारना है या फिर इस गलती को दिखाना है तो या तो आप इसको एक बार बीच से मार करके छोड़ दीजिए कि एकजामिनर के पास इतना समय नहीं होता है कि आपकी उतर की एक-एक सब्द को मिला मिला करके जाचेगा उसके पास बहुत कम सम तो सब्दो को ना तो डा रोत कीजिए उसी तरीके से छोड़ दीजिए आप उसको बिल्कुल भी मत चोईए क्योंकि अगर आप उससे छेट-छाड करेंगे तो आपकी पूरी कोपी के अंदर दीख जाएगा यहाँ पी गलती किया गया है, और जब एक्जामेन को गलती दीख उससी तरीके से राने देना है अब दोस्तों दूसरी गलती की बात की जाए तो दोस्तों एक्जाम में जातर लोग क्या करते हैं कि जब किसी परस्ने का उतर लिखते हैं तो वहाँ पर दोस्तों क्या करते हैं कि परस्ने का उतर लिखते समय या प्रस्न का heading लिखते समय लाइन नहीं छोड़ते हैं जैसे दोस्तों यहाँ पर दूसरी गलती की बात कीज़ा तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर दोस्तों जो प्रस्न का उतर लिखते समय यहाँ पर दोस्तों जो भी heading लिखा गया या फिर जो भी प्रस्मन का उत्तर लिखा गया है यहाँ पर दोस्तो अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर दोस्तो पहला हेडिंग यहाँ पर लिखा गया है और यहाँ पर दोस्तो जब दूसरा हेडिंग लिखा गया है तो यह दोस्तो दूसरी गलती होती है जो एक्जाम में बहुत सारलो करते हैं और इस गलती के वाई से भी बहुत सारलो का नंबर कर जाता है तो एक्जाम में आपको दूसरी गलती भी नहीं करना है अगर आप किसी भी प्रस्ण का उतर लिख रहे हैं या फिर उस प्रस्ण का ह तो इस बात को याद रखेगा कि अगर आप कोई भी heading लिख रहे हैं तो पहले heading और दूसरे heading लिखने के बाद बीच में आपको एक line या दो line आपको जरूर छोड़ना है अधिक साधिक आपको दो line छोड़ना है और कम से कम आपको एक line जरूर छोड़ना है जैसे दोस्तो मैं को वतार हूँ कि आपको किस तरीके से heading लिखना है ध्यान से देखिए यहाँ पर दोस्तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर दोस्तो प्रस्न का उतर लिखा गया है और यहाँ पर दोस्तो पहला heading लिखने के बाद दोस्तो अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर दो हेडिंग और दूसरे हेडिंग के बीच में आपको एक लाइन या दो लाइन जरू छोड़ना है कम से कम आपको एक लाइन छोड़ना है और अधिक साधिक आपको दो लाइन छोड़ना है क्योंकि अगर आप एक लाइन छोड़ते हैं या दो लाइन छोड़ते हैं तो इससे क् एक उतर या दूसरे उतर के बीच में एक या दो लाइन चोड़ना है या फिर आप अगर heading लिख रहे हैं तो heading के बीच में आपको एक या दो लाइन चोड़ना है कम से कम आपको एक लाइन चोड़ना है और एक साधिक आपको दो लाइन चोड़ना है अब दोस्तों तीसरी गल यहाँ पर दोस्तों कापी भरने के लिए सब्दों को बहुत दूर दूर लिखा गया है। सब्दों की बीज की दूरी जो रहेगे दोस्तों एक मेडिय में होना चाहिए एक समान होना चाहिए यानि कि सब्दों की बीज की दूरी इतना ज्यादा नहीं होना चाहिए अब दोस्तों हमलों चोथी गलती की बात करें जो जातर लोग करते हैं तो दोस्तों चोथी गलती की में दोस्तो इस्टार बनाते हैं जैसे यहां पर दोस्तो आप देख सकते हैं कि यहां पर दोस्तो प्रस्न संख्या लिखा गया है और प्रस्न संख्या लिखते हैं यहां पर दोस्तो तीर का निसान बनाए गया है उसके बाद दोस्तो यहां पर आप देखेंगे तो यहां पर दोस्तो उत्र लिखे गया है और उत्र लिखे दोस्तो यहां पर तीर का निसान बनाएंगे है और यहां पर आप देखेंगे तो यहां पर दोस्तो हेडिंग लिखा गया है और हेडिंग लिखने के बाद क्या किया गया है यहां पर अंडरलाइन देने के बाद दोस्तो यहां पहेस्ठार मना गेय Suzuki पारव्पर तियम्स य समें गार तो दोस्तों एक्जाम में अगर आप प्र趣 न क्या सिर्ख प्रॉपर अगर आप यहां पेस्टार मनाते हैं तो यह दोस्तों बिल्कुल गलत होता है अगर आपय इस्टार बनाएंगे या दोस्तो बिल्कुल गलत होता है तो यह दोस्तो चोथी गलती है चोथी गलती का बिल्कुल भी मत किजेगा अगर आप एक्जाम में तीर का निसान बनाते हैं या फिर हेडिंग के अंदर इस्टार बनाते हैं तो आज के बाद दोस्तो यह चोथी गलती मत किजेगा इस्टार य तो दोस्तो चोथाई कितना चोड़ाई चाहिए ध्यान समझ लिजिए दोस्तो आपके पास जो स्केल होता है एकजाम है जो आप स्केल लेके जाते हैं ध्यान से देख लिजिए यह दोस्तो आपके पास जो स्केल होता है आपको क्या करना है कि skill लेना है और scale की चोड़ाई का डेड़ चोड़ाई नाप करके ध्यान से देख लिए मैं आपको समझा दे रहा हूँ यहाँ पर ध्यान समझ लेजिए यहाँ पर दोस्तों आपके पास जो scale होता है scale की चोड़ाई का डेड़ चोड़ाई ना आपको चोथाई चोड़ना है जैसे आपकी जो scale है scale की चोड़ाई का डेड़ चोड़ाई तो scale की चोड़ाई कितना हो गया यहाँ से ले करके और यहाँ तक आपका एक scale हो गया चोड़ाई का एक scale डेड़ चोड़ाई से ज्यादा चोथाई अगर आप चोड़ेंगे एक्जाम में तो आपको दोस्तो उस कंडिशन में नमबर आपका बहुत ज्यादा कटेगा या फिर आपको फेल कर दे जाएगा तो दोस्तो आज इस वीडियो को मैं ही पिस्किप करता और मिलता आपसे नेक्स वीडियो में अगर आपको इस वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और कमेंट करके बते ही कि आपको नेक्स वीडियो की इ तोपिक ओपर चाहिए थैंकिए दूब